हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. क्या आप अपने कंप्यूटर या laptop में अपने graphic driver को update करना चाहते हैं? कोई भी graphic driver हो आपका, चाहे वो Nvidia का हो, Intel का हो, Amd का हो, कोई भी graphic driver है, यहाँ पर मैं आपको उसे update करके दिखाऊंगा। तो कैसे करें आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर नीचे स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक कर लें, ठीक है। ये स्टार्ट बटन है, यहाँ पर राइट क्लिक कर लें। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिवाइस मैनेजर के ऑप्शन पे चले जाना है, डिवाइस मैनेजर पे, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं आपको ऑटोमेटिक डिटेक्ट करने का ऑप्शन बताऊंगा, ठीक है। ऑटोमेटिक ही आप डिटेक्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर डिस्प्ले का ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो यहाँ पर आप इस एरो पे क्लिक करें तो आप पता कर पाएंगे कि आपका कौन सा graphic card है, ठीक है। जो भी graphic card है सेम तरीका है, बस यहाँ पर आपको पता चल जाएगा आपका graphic card कौन सा है, ठीक है। इसके बाद इस पे राइट क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा update driver का, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक कर लें update driver पे। इसके बाद यहाँ पर है सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स, इस पे क्लिक करें। अब देखिए अगर यहाँ पर लिखकर आता है the best driver for your device is already installed, इस तरीके से नहीं हो रहा है, तो नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा search for update updated drivers on Windows update. तो आप windows update की मदद से भी सर्च कर सकते हैं ड्राइवर को। इस पे क्लिक करें, ये लेकिन थोड़ा टाइम लेगा, 10 से 15 मिनट ले सकता है update होने में, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। लेकिन अगर इस तरीके से update नहीं हो रहा है आपका ड्राइवर, तो यहाँ पर मैं आपको एक अलग तरीका बताता हूँ, ठीक है। देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने graphic driver पे राइट क्लिक करना है। यहाँ आपको दिखाई देगा प्रॉपर्टीज, ठीक है, इस पे क्लिक करें और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ड्राइवर का, जनरल के बाजू में ड्राइवर का ऑप्शन। इस पे आए और देख लें कि आपके ड्राइवर की डेट क्या है, तो आपको इससे अंदाजा हो जाएगा कि आपका ड्राइवर update है या फिर नहीं, ठीक है। तो अब update kaise kare, चलिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने, अ, तीनों ग्राफिक, चाहे वो Amd हो, Intel हो या फिर Nvidia हो, तीनों graphic driver की लिंक डिस्क्रिप्शन में देके रखी है। ये तीनों लिंक, आपके पास कोई भी ड्राइवर है उसकी update करने की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। मान लीजिए आपके पास Amd का ड्राइवर है, तो यहां पर आपको इस लिंक पे आना है और यहां पर डाउनलोड सेटअप में Amd driver support इसको डाउनलोड कर लेना है। बेसिकली ये एक ऑटो डिटेक्ट टूल है, बस आपको इसे डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। ये ऑटोमेटिक आपके सारे ड्राइवर को update कर देगा, आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और इसी के साथ अगर आपके पास Intel का ड्राइवर है, Intel का graphic card है, तो आपको इस टूल को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और वो डाउनलोड कर देगा आपको, वो इंस्टॉल कर लेना है और अपने आप सब कुछ हो जाएगा। आपको बर्डन लेने की ज़रूरत नहीं है, फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एंड लास्ट में अगर आपके पास Nvidia का है, तो मेरे उसमें अभी Nvidia का graphic card नहीं है, तो अगर आपके पीसी में पहले से ही Nvidia का graphic card होगा तो ये लिंक आप जैसे ही खोलेंगे यहाँ पर आपको एक ऑटो डिटेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो आप अपने graphic card का प्रोडक्ट का नाम डालें, टाइप डालें और यहाँ पर सर्च पे क्लिक कर दें। इसके बाद आपको ये टूल मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने graphic driver को update कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। बाय बाय।